सीना तान के छीना है क्योंकि गर्व से हमको जीना है शहीद हुए जो मात्र भूमी पर उनके हर कत्रे के निशा हैं यहाँ तकरीबन सत्तर वर्षों तक आजादी के बाद शहीद हुए सैनिकों की याद में कोई राश्ट्रियस मारक ना होने की कमी हमेशा देशवासियों को खलती रही सैनिबलों एवं समस्त देशवासियों की भावनाओं को साकार करने का संकल्प हमारे प्रधान मंत्री जी ने उठाया 25 फरवरी 2019 को राश्ट्र को समर्पित राश्ट्रियस समर्स मारक हमारे प्रधान मंत्री जी के उस विशन को दर्शाता है जिसमें उन्होंने आजादी के बाद शहीद हुए सैनिकों की स्मृति को एक रूप प्रधान किया आज माननिय प्रधान मंत्री जी राश्ट्रियस समर्स मारक डिजिटल स्क्रीन और उन्नत तकनी की सुविधाएं राश्ट्र को समर्पित कर रहे हैं जिससे राश्ट्रियस समर्स मारक की पहुँच अब युवाओं और व्याबक जन्समूह तक होगी राश्ट्रियस समर्स मारक के प्रवेश द्वार से थोड़ा आगे बढ़ते ही दाई और बाई तरफ सुविधाजनक टच स्क्रीन लगी है आउट्डोर इंटरेक्टिव टच स्क्रीन और दो विशाल एलीडी आउट्डोर बॉल के माध्यम से वीरों को श्रद्धांजली दे सकते हैं यहां आने वालों का मोबाईल फोन ओडियो आधारित टूर गाइड का प्रयोप कर लोकेशन, मार्ग और इतिहास के बारे में जानने का मौका मिलेगा राश्ट्रिय समर स्मारक के सभी पहलूओं के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए ओडियो विवरण के साथ 21 शेत्रिय भाषाओं में उपलब्ध है स्मारक में अंकित 26,275 शूरवीरों के बारे में जाना जा सकता है 360 डिग्री व्यूप इस सुविधा से दुनिया के किसी भी कोने से राश्ट्रिय समर स्मारक के वर्चुल दर्शन कर सकते हैं रानी जासी की पवित्र कर्म भूमी से आज ये लोकारपन देश के सैनिकों से ये वादा है कि उनका बलिदान हमारे मन मानस पर सदैव अंकित रहेगा